हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों, जैसे हमें पता ही है कि <clears throat> ट्वेंटी एट फेब को हमारा CBSE बोर्ड का ट्वेल्थ का केमिस्ट्री का एग्ज़ाम है। तो जहाँ पर मैं अभी आपके लिए ऑर्गेनिक सेक्शन से कुछ इंपॉर्टेंट नेमिंग रिएक्शंस लेकर के आया हूँ। तो यहाँ पर हम पे भी टोटल टोटल टेन चैप्टर हैं, जिसमें से हमारे पास ऑर्गेनिक के पार्ट टू में से फोर चैप्टर हमारे ऑर्गेनिक से आ रहे हैं और एक बायोमोलिक्यूल्स आ जाएगा, जिसमें से हमारे पास haloalkane, alcohol, phenol ether, aldehyde और एमाइन, इन चार चैप्टर में से ऑर्गेनिक के कुछ इंपॉर्टेंट नेमिंग रिएक्शंस को हम यहाँ पे करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली रिएक्शन हमारे पास आएगी फिंकलस्टीन रिएक्शंस। ये जनरली हेलोजन एक्सचेंज के लिए आती है। ठीक है, हेलोजन एक्सचेंज मतलब एक पहले हमारे पास एल डी एल्काइल हेलाइड है जिसमें एक हेलोजन ग्रुप लगा हुआ है और ये हमें बनाने आयोडो एल्केन बनाने के लिए इसका हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, सोडियम आयोडाइड से आयोडीन इसमें लगा करके इसका एक्स यहाँ से रिमूव कर देते हैं। ठीक है, अच्छा यहाँ पे जो ड्राई एसीटोन है इसका क्या रोल है, देखो जो भी ये सोडियम क्लोराइड या सोडियम ब्रोमाइड बनेगा ये एसीटोन में पूरा सॉल्यूबल नहीं होता, ये प्रेसिपिटेट बन के अलग रहता है। हम इसे फिल्ट्रेट करके रिमूव कर देंगे, ठीक है, जिससे कि according to Le Chatelier principle हमारे reaction जो है कहाँ के लिए जाए, फॉरवर्ड के लिए, हमारा maximum yield of iodo alkene हमें मिलता रहे। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगली आ जाती है हमारे पास स्वार्ट रिएक्शन। देखो फ्लोरो किसी ग्रुप में एल्को एल्काइल में लगाना बहुत डिफिकल्ट होता है because it is exothermic in reactions. ठीक है, तो अगर मुझे फ्लोरीन अगर लगाना है तो हम किस तरीके से लगाएंगे, ये भी हेलोजन एक्सचेंज का ही पार्ट है। आप पहले, हम यहाँ पे पहले एक हेलोजन एल्काइल हेलाइड लगा के फिर इसमें फ्लोरीन लगाएंगे। ठीक है, तो स्वार्ट रिएक्शंस में हम क्या बनाते हैं, फ्लोरो एल्केन। तो यहाँ पर हमारे पास हम इनमें से कुछ भी ले सकते हैं, जैसे कि ये आ गया सिल्वर फ्लोराइड, मर्क्यूरस फ्लोराइड, ठीक है ना, कोबाल्ट फ्लोराइड, एंटीमनी ट्राईफ्लोराइड, इनका इस्तेमाल करते हैं हम किस चीज़ के लिए, फ्लोरो एल्केन बनाने के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है हमारे पास वुर्ज रिएक्शंस। ये तो हम सभी को आती होगी, इलेवेंथ क्लास में भी हमने बहुत करी है वुर्ज रिएक्शंस। इसका बस एडवांटेज याद रखना एक हैलाइड से दो हैलाइड बनाने के लिए हम यहाँ पे इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना, मतलब डबल, अपने से डबल। मान लीजिए अगर मुझे कहीं पे क्लोरोमीथेन से ईथेन बनाने के लिए बोल दे, है ना, या फिर मीथेन से ईथेन, तो पहले मीथेन का क्या कर दो आप, क्लोरिनेशन करके उसको मिथाइल क्लोराइड की तरफ लेके आ जाओ, उसके बाद उसका वुर्ज करके डबल। मतलब ये अगर आपने सिंगल वन कार्बन लिया है तो हमको दो कार्बन का एल्केन बनाएगा, दो का चार, मतलब इवन टू इवन देगा, अपने से डबल, ठीक है। चलिए अगला है हमारे पास फिटिक रिएक्शंस। ये सेम वैसे ही है, बस हम इसमें क्या ले लेते हैं, बेंजीन रिंग में एराइल ग्रुप के साथ जुड़ा हुआ रहता है हमारा हैलाइड, तो एराइल हैलाइड दो ले लेंगे, ठीक है, और इसमें हमने क्या लेते हैं, एल्काइल हैलाइड दो लिए थे, ठीक है। वुर्ज फिटिक reaction पाँचवें नंबर की reaction आ रही है हमारे पास। इसमें हम क्या करते हैं, एक एराइल हैलाइड ले लिया और एक एल्काइल हैलाइड ले लिया, इन दोनों का सेम वैसे ही जैसे अभी तक हम वुर्ज में कर रहे थे, और बीच में से हमारे पे क्या बाहर निकल जाएगा, two N A C L जो भी आपने लिया है, क्लोरोबेंजीन है दोनों का, तो उसका भी क्लोरो। अब यहाँ पर हमारे जैसे टोल्यून बनाने के लिए, मिथाइल बेंजीन बनाने के लिए मेनली, या कोई भी बेंजीन के ऊपर एल्काइल ग्रुप लगाना हो तो हम वुर्ज फिटिक रिएक्शंस का यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चलिए अगली रिएक्शंस NCERT में जो हमें मिलेगी haloalkane वाले चैप्टर में से, ये मिलेगी डायोजोटाइजेशन। इसका बहुत बढ़िया हमें एमाइन वाले चैप्टर में भी दे रखा है, ठीक है, वहाँ पर बहुत बढ़िया तरीके से दे रखा है। हम पहले यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, बाद में बताऊँगा वहाँ पर क्या है। तो देखिए इस पर हमने क्या करना है, ये एनिलीन है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है हमारे पे एनिलीन लेना है हमने, ठीक है। एनिलीन को फ्रेशली प्रिपेयर्ड नाइट्रस एसिड के साथ, जो हमें कैसे मिलता है, सोडियम नाइट्राइट है ना, और कंसंट्रेट एचसीएल के साथ इक्विमोलर कंसंट्रेशन ले, लेनी है दोनों के बराबर, और हमें मिल जाएगा यहाँ पे नाइट्रस एसिड। टेम्परेचर ध्यान रखना zero to five degree only, okay. तो हमें यहाँ पर मिलता है डाई अजोनियम सॉल्ट, मतलब कि हमें एक प्लस और माइनस लगा हुआ। अब हम इसकी हेल्प से बहुत सारे अपने कंपाउंड्स यहाँ पर हम बना सकते हैं। तो ये वाली जो reaction है इतनी, इसे हम कहते हैं डायजोटाइजेशन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आ जाता है हमारे पास सैंडमेयर रिएक्शंस, ठीक है। सैंडमेयर रिएक्शंस पहले जो हमने अभी डायजोटाइजेशन से बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड सॉल्ट बनाया था, इसी को हम क्यूप्रस क्लोराइड और उसी के कॉरस्पॉन्डिंग एसिड के साथ, या फिर क्यूप्रस ब्रोमाइड उसी के कॉरस्पॉन्डिंग एसिड के साथ हम अगर रिएक्ट करेंगे तो हमें क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन यहाँ से हम बना सकते हैं, ठीक है। तो ये वाले जो हमारे पास आएगा ये प्रिपरेशन ऑफ एराइल हैलाइड में मिलेगा, ठीक है, हेलो एरिन की प्रिपरेशन। अभी जैसे हम एल्केन का पढ़ रहे थे haloalkane के, तो वहाँ पे देखने को मिलेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगला जो हमारे पास है ये है डाउस प्रोसेस। डाउस प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा केमिकल प्रॉपर्टी में। तो केमिकल प्रॉपर्टी में जब आप हेलो एरिन के बारे में देखेंगे तो वहाँ पर ये दिखाएगा कि हेलो एरिन अगर रिएक्ट करेगा इसके साथ तो क्या बनेगा। तो ये देखो प्रिपरेशन ऑफ फिनॉल के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो डाउस प्रोसेस होता है ये यूज़ होता है मैन्युफैक्चरिंग फॉर फिनॉल। इसमें हम करते क्या हैं, हीट करते हैं एराइल हैलाइड को aqueous solution of sodium hydroxide के साथ। तो देखो पहले स्टेप में तो सोडियम फिनॉक्साइड बनता है, लेकिन हम यहाँ पे जनरली दोनों स्टेप यहाँ पे एक साथ कर देंगे। पहले सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ हीट करा और उसके बाद उसका क्या कर दिया, एसिडिफिकेशन एच सी एल के साथ। तो दोनों आप एक साथ ही दिखा सकते हैं, क्या बन जाएगा हमारा फिनॉल। चलिए नेक्स्ट आता है हमारे पास हुन्सडीकर रिएक्शंस। ये वैसे NCERT में तो नहीं है, लेकिन कई बार यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है और इसको भी हम देख लेते हैं। इसमें जनरली हमने करना क्या होता है कि हम लेंगे silver salt of fatty acids और इसकी रिएक्शंस करा देंगे bromine presence of carbon tetrachloride, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, <clears throat> ब्रोमो एल्केन। तो ध्यान रखना हुन्सडीकर रिएक्शन जो मेनली जो हम यूज़ करते हैं वो ब्रोमो एल्केन बनाने के लिए ही इस्तेमाल करते हैं। जैसे क्लोरोबेंजीन, तो हमारा क्लोरोबेंजीन हो गया, क्लोरो एल्केन के लिए तो हमारे पास ऊपर भी है, किसी भी चीज़ से बना लो, है ना। यहाँ पर हम क्लोरो भी बना सकते हैं, क्लोरो एल्केन भी बना सकते हैं, लेकिन उसकी यील्ड जो होती है बहुत कम होती है, ठीक है। तो जनरली इस reaction का जब हम इस्तेमाल करते हैं तो ब्रोमो एल्केन बनाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर हम ये रिएक्शंस को भी काउंट करेंगे, ठीक है। चलिए अगला हमारे पास आ जाता है गैटरमैन रिएक्शंस, जो हमारे पास दे रखी है। गैटरमैन रिएक्शंस जो है इसमें भी हम क्लोरोबेंजीन ही बना रहे हैं, जैसे ऊपर हमने सैंडमेयर रिएक्शन से बनाया। तो बस ध्यान देना, वहाँ पर हमने क्यूप्रस क्लोराइड लिया था, ठीक है, और क्यूप्रस ब्रोमाइड लिया था, जैसे ये वाली रिएक्शन है सैंडमेयर, बन क्लोरोबेंजीन ही रहा, यहाँ भी वही है क्लोरोबेंजीन, बस फ़र्क इतना है कि यहाँ पर कॉपर पाउडर के साथ हम कॉरस्पॉन्डिंग एसिड का इस्तेमाल करते हैं और क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन बना देते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आती है हमारे पास फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन, ठीक है। अच्छा, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन जो रिएक्शन है ये हमें देखने को मिलेगी chemical property of halo arene वाले टॉपिक के अंदर, जहाँ पर देखो हम तीन तर, कुछ तरीके से करते हैं। पहले हम उनके किसी भी चैप्टर को स्टार्ट जो हम ऑर्गेनिक पढ़ेंगे, पहले हम उसकी आई यू पी ए सी नॉमेनक्लेचर को करते हैं, ठीक है, उसके बाद हम उसकी प्रिपरेशन करते हैं, फिर हम उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी, फिर chemical property and at last उसके एप्लीकेशंस। तो ये हमें जो देखने को मिलेगी फ्रीडल क्राफ्ट, ये मिलेगी chemical property of halo arene में। अच्छा, यहाँ पर मैंने बेंजीन ले रखा है, मैं बेसिक कॉन्सेप्ट से दिखा रहा हूँ। वहाँ पर हमें देखने को मिलेगा ये क्लोरोबेंजीन के साथ रिएक्ट करा करके। तो बच्चों इसमें हमें फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन है और एक एसाइलेशन है। तो जो एल्काइलेशन है उसमें हम यहाँ पे लेते हैं बेंजीन के साथ एल्काइल हैलाइड, और जो एसाइलेशन है वहाँ पर हम ले लेते हैं बेंजीन के साथ एसाइल हैलाइड, जो मैं अभी आपको नेक्स्ट उसमें बताऊँ। तो जनरली होता क्या है, इसको हम एनहाइड्रस एल्यूमिनियम क्लोराइड के साथ जो एक्ट एज अ कैटलिस्ट करता है उसकी प्रेजेंस में, ठीक है, जब हम इसकी रिएक्ट कराते हैं तो एक एच सी एल तो बाहर निकल जाता है और हमारा बन जाता है एल्काइल बेंजीन, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे टॉलिन है मिथाइल बेंजीन, तो ये बनाने के लिए हम यहाँ पे अगर इसकी रिएक्शंस के साथ कराएँगे तो हमें ये कंपाउंड मिल जाता है। किसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में आ रहा है ना कि अगर इसके साथ इसकी रिएक्शंस कराएँ तो मेनली आ जाता है ये फ्रीडल क्राफ्ट के अंदर। तो जो हमारे पास दे रखा है कई बार ये जनरली आ जाए, आपको दे देगा क्या, क्लोरोबेंजीन लगा देगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। जो हमारा जो यील्ड बनेगा उसमें तो क्लोरोबेंजीन में तो फर्क पड़ेगा नहीं, कहीं से एच से एक एच सी निकल जाएगा और वहाँ पर क्या जुड़ जाएगा, जो मिथाइल ग्रुप हमने लिया है, तो नाम क्या हो जाएगा, one chloro two methyl benzene, या हम इसे जनरली बोल सकते हैं ऑर्थोक्लोरोटोलिन, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारे पास डिहाइड्रोहेलोजिनेशन। तो ये है chemical property of haloalkane की, ठीक है ना, आर एक्स है यहाँ पे, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी। तो ये जनरली क्या मतलब होता है, डी मतलब होता है बाहर निकलना, रिमूवल, हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन का और हेलोजन मतलब हेलोजन का। तो कहीं पे हेलोजन और हाइड्रोजन अगर बाहर निकल रहे reaction से तो उस reaction को हम जनरली कहते हैं डिहाइड्रोहेलोजिनेशन, ठीक है। तो हम यहाँ पे करते क्या है, अल्कोहलिक के ओ एच के साथ एक हैलाइड एक एच को लेकर के बाहर निकल जाता है और हमको देता है यील्ड एल्कीन की, ठीक है। तो अगर हम अल्कोहलिक के ओ एच के साथ लेंगे तो हमें मिलेगा एल्कीन। चलिए नेक्स्ट आता है हमारे पास जो अगला चैप्टर है हम पे ऑर्गेनिक का, वो है alcohol फिनॉल एंड ईथर। तो alcohol फिनॉल एंड ईथर के अंदर जो हमें रिएक्शंस जनरली देखने को मिलेगी पहली, वो मिलेगी आपको रिडक्शन। देखिए ये naming reaction का पार्ट तो नहीं है, लेकिन रिडक्शन को मैं naming reaction में ही करवा रहा हूँ कि कई बार यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। वैसे मैं एक लेक्चर और बनाऊंगा जिसमें मैं रखूँगा सम इंपॉर्टेंट रिएक्शंस। तो naming reaction में तो नहीं आना चाहिए इसे, जैसे डिहाइड्रोहेलोजिनेशन भी naming reaction का पार्ट नहीं था, है ना, ये तो जनरल रिएक्शंस हो गए, हाइड्रोजिनेशन, हाइड्रोजिनेशन, डिहाइड्रोजिनेशन, डीहेलोजिनेशन, है ना, डिहाइड्रेशन। तो रिडक्शन हम यहाँ पे कर लेते हैं, कई बार जरूरत पड़ जाती है। तो रिडक्शन जो हमारे पास पहला है उसको थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए aldehyde कीटोन का अगर आप रिडक्शन करते हैं, रिडक्शन मतलब या तो आपको हाइड्रोजन जुड़ता हुआ दिखेगा या ऑक्सीजन निकलता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो दोनों ही हो सकते हैं इस केस में। तो यहाँ पर अगर हम देखें रिडक्शन में, तो पहले केसेस में अगर हम लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड या सोडियम बोरोहाइड्राइड के साथ करते हैं तो हमें प्राइमरी alcohol मिलेगा किसके साथ, aldehyde के साथ। और अगर हम कीटोन का रिडक्शन करेंगे तो हमें सेकेंडरी alcohol मिलेगा, ठीक है। इसी तरीके से एसिड का भी दिखा रखी है मैंने कि क्वेश्चन, मैंने कई, ये कई बार क्वेश्चंस में ज़रूरत पड़ जाती है। अगर एसिड का करेंगे तो हमें अल्कोहल मिलेगा। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है जो NCERT का है, वो है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ये भी कोई naming reaction थे, लेकिन कई क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं जनरली ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिलेटेड। तो इसमें सिंपल सी अगर aldehyde में सबसे छोटा aldehyde अगर फॉर्मल्डिहाइड के साथ लेंगे तो हमें मिलेगा प्राइमरी alcohol. और अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के reactions मैकेनिज्म मैं यहाँ पे नहीं करा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे जनरली अपने इक्वेशन समझनी है। और अगर इसको फॉर्मल्डिहाइड को छोड़ के किसी भी aldehyde के साथ लेंगे तो हमें मिलता है सेकेंडरी alcohol. और अगर कीटोन के साथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के रिएक्शंस कराएँगे तो हमें मिलेगा टर्सरी alcohol, ठीक है। अगली हमें यहाँ पे देखने को मिलेगी एस्ट्रिफिकेशन, ठीक है। एस्ट्रिफिकेशन में हम जनरली क्या देखते हैं कि एक एसिड रहेगा हमारे पास और एक alcohol रहेगा। ध्यान देना यहाँ पे हम सोचते हैं कि एसिड का हाइड्रोजन रिलीज होगा क्योंकि एसिडिक नेचर का, लेकिन यहाँ पर alcohol act as a acid, ठीक है, क्योंकि हमें पता है हम एक, कि alcohol भी एसिडिक नेचर शो करता है। तो यहाँ पर हमने इसका एच निकालना है और यहाँ से OH और हमें बन जाएगा ईस्टर। ये रिवर्सिबल का साइन है, इसका मतलब अगर आपने एच टू को इमीडिएटली रिमूव नहीं किया, ठीक है, तो reaction बैकवर्ड चली जाएगी, जिसे हम कहते हैं डीएस्ट्रीफिकेशन। एक बार बोर्ड में ये क्वेश्चन भी पूछा गया था कि what is डीएस्ट्रीफिकेशन, ठीक है। तो हम रेडी रहेंगे अगर इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। What is the role of concentrate H two S O four का क्वेश्चन बन जाता है तो हम इसे भी ध्यान रखेंगे कि it is a dehydrating agent. Dehydrate मतलब किसी चीज़ से वाटर को खींचना। तो ईस्टर है, formula R C O O R dash, आप आर कुछ भी ले सकते हैं, अल्काइल हैलाइड है हमारे पास। और ये ईस्टर जिसमें हम फ्रूटी स्मेल भी लिखा रहता है ईस्टर के साथ, ठीक है ना। ईस्टर कैसा होता है, है ना, फ्रूटी स्मेल का। नेक्स्ट आता है हमारे पास ऑक्सीडेशन। देखो ये फिर से एक naming reactions का पार्ट नहीं है, लेकिन कई बार यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं, है ना, ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पर आप सीधा ही देख रहे होंगे कि जो बॉन्ड की जो क्लेवेज है, एक ये वाला हाइड्रोजन, ये वाला हाइड्रोजन, है ना। तो कई बार हम ऑक्सीडेशन को यहाँ पर डीहाइड्रोजिनेशन रिएक्शंस भी कह सकते हैं। डीहाइड्रोजिनेशन मीन्स हाइड्रोजन का निकलना, और हमें क्या बनेगा, कार्बोनिल ग्रुप बन जाएगा, चाहे वो aldehyde हो या फिर कीटोन हो। अब जनरली मैंने यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लिख रखी है, पूरी डिटेल में तो नहीं जाऊँगा, लेकिन फटाफट रिएक्शंस करते वरना बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी। तो जैसे यहाँ पर हमने दिखा रखा है कि भाई प्राइमरी alcohol, तो आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट याद होने चाहिए, है ना। तो generally reducing agent, oxidising agent याद होने चाहिए हमें, जैसे कि फटाफट से किसी भी चीज़ में अगर हमें कभी भी ऑक्सीडाइज करना हो तो हम normally K M N O four, acidify sodium chromate, N A two C R two O seven हो गया आपका, है ना, ये सब मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं, इनको हम डाल सकते हैं। एच टू एस ओ फोर डालेंगे तो कंडीशन थोड़ा सा हार्श हो जाती है, इसको हम स्ट्रॉन्ग में भी कंसीडर कर देते हैं फिर। तो यहाँ पर जैसे पहले प्राइमरी alcohol का ऑक्सीडेशन कराया तो क्या चला गया, aldehyde. अच्छा एक चीज़ और है, अगर यहाँ पर जनरली अगर हम नॉर्मल कंडीशन में इसका ऑक्सीडेशन कराते हैं तो रिएक्शंस पहले alcohol से aldehyde और aldehyde से फिर एसिड, और एट लास्ट अगर ज़्यादा करेंगे तो सी ओ टू और एच टू में से ब्रेक कर देती है ना। अगर मुझे सिर्फ aldehyde में ही अपनी यील्ड को रोकना है तो मैं कुछ ऐसे रिएजेंट याद करूँगा, कई बार कोई क्वेश्चन भी बनाता है जो मैंने यहाँ पे लिख रखा है पीसीसी, what is PCC. तो पीसीसी क्या करता है, उसको फर्दर ऑक्सीडेशन होने से रोकता है, क्योंकि देखो अगर मैं जनरल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लूँ तो वो aldehyde बनाने के बाद फिर एसिड की तरफ ले जाएगा, है ना। तो यहाँ पर जो प्राइमरी alcohol का अगर मेरे को aldehyde बनाना है तो बेस्ट तरीका रहता है पीसीसी। कई बार पूछ भी लेते हैं कि what is PCC, तो पीसीसी हमारा किससे बना है, इसमें हमारे पास रहता है पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, ठीक है। तो जैसे कि एक हमारे पास रहेगा इसमें पिरिडीन, ठीक है, प्लस इसमें रहेगा क्रोमियम ट्राइऑक्साइड और इसके साथ रहेगा एच सी एल। ये है हमारा पीसीसी का पूरा। कई बार एक, अ, बोर्ड के 2017-18 में बोर्ड के एग्जाम में पूछा भी हुआ था, फर्स्ट एक नंबर के क्वेश्चन में, फर्स्ट ही थर्ड फोर्थ नंबर पे क्वेश्चन था कि what is PCC, तो हम यहाँ पे इसे भी ध्यान रखेंगे। पीसीसी क्यों है, ये aldehyde में रोक देता है, फर्दर ऑक्सीडेशन से रोकता है, ठीक है। अच्छा, जनरली अगर हमें सेकेंडरी alcohol का करवाना हो तो हम इसमें लेते हैं क्रोमियम ट्राइऑक्साइड, ठीक है, या क्रोमिक एनहाइड्राइड। ये हमें क्या देता है, secondary ketone, secondary alcohol oxidise to ketone, ठीक है। टर्सरी alcohol का भी हम यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए कंडीशंस हमें थोड़ा सा डिफिकल्ट करनी पड़ेंगी, जैसे कि K two C R two O seven के साथ एच टू एस ओ फोर, ये इस तरीके से। यहाँ पर हमें cleavage of carbon carbon bond का भी देखने को मिल जाता है, मीन्स उसमें alcohol के साथ कीटोन बन जाएगा और एक कार्बन लेस मिल जाएगा, ठीक है। वो मैं आपको इंपॉर्टेंट रिएक्शंस में कराऊंगा। naming reactions में, में हम आगे बढ़ते हैं। naming reactions में आगे आ जाएगा, ये भी डिहाइड्रेशन, अ, और डिहाइड्रोजिनेशन मैंने यहाँ पे पार्ट ले रखा है, यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं। ये भी naming reactions का पार्ट नहीं है, इसलिए कंसी-, दो चार रिएक्शंस ऊपर नीचे हो सकती हैं काउंटिंग में। प्रॉपर naming reactions में से दो चार रिएक्शन, जैसे मैंने ऑक्सीडेशन रिडक्शन भी इंक्लूड करा दिया, तो डिहाइड्रोजिनेशन में मतलब क्या होगा, हाइड्रोजन का बाहर निकलना। बस यहाँ पर क्या हो जाएगा, किसके साथ, जब हम वेपर, अ, alcohol की वेपर को हीटेड कॉपर के ऊपर से पास करते हैं तब हमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। जैसे प्राइमरी को अगर हम करेंगे यहाँ पे प्राइमरी alcohol को तो हमें aldehyde, सेकेंडरी को करेंगे तो हमें कीटोन, और टर्सरी का क्या होता है यहाँ पर <clears throat> देखने को मिलेगा। इस reaction में मैंने लिख रखा है डिहाइड्रेशन, मतलब ये डिहाइड्रोजिनेशन को, अ, प्रेफर ना करके क्या करता है ये डिहाइड्रेशन, मीन्स यहाँ से वाटर निकल जाएगा बाहर और ये बना देता है हमारा एल्कीन। पहले में aldehyde कीटोन और तीसरे में एल्कीन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट naming reaction जो हमारे पास आ रही है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉल्ब्स reaction, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, सोडियम फिनॉक्साइड को हीट करते हैं किसके साथ, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, ठीक है। और हमें क्या मिल जाता है फिर उसका एसिडिफिकेशन के बाद सैलिसिलिक एसिड। यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, what is the formula of salicylic acid, है ना। तो देखो मैं यहाँ पे फिनॉल से बना रहा हूँ, फिनॉल के अगर आप एन के साथ रिएक्शंस कराओगे तो यहाँ पर हमारा बन जाता है सोडियम फिनॉक्साइड। इसकी कई बार एग्जाम में मैकेनिज्म भी पूछी जाती है, मगर मैकेनिज्म के साथ, है ना। लेकिन जनरली केस में अगर आपको अभी एक वन शॉट में सारी रिएक्शंस को याद करना है तो मैंने सिर्फ ज़्यादा डिटेल या ज़्यादा लेंथी रिएक्शंस नहीं बनाई जिससे कि आपको आसानी से याद हो जाए। अब इसका पूरा मैकेनिज्म करके आपको सिंपल याद रखना है, जनरली अगर आ गए तो तब भी नंबर मिल जाते हैं। और अगर आप इन्हीं रिएक्शंस को डिटेल में और अच्छे से करना चाहो तो वो तो और भी बढ़िया। यहाँ पर अगर हम एक शॉट में तो सीधा कॉल्ब्स का फिनॉल के साथ जब कार्बन डाइऑक्साइड की reaction, तो आपने ध्यान देना है सैलिसिलिक एसिड। वही मैं दूसरी रिएक्शंस कराऊंगा, Reimer Tiemann reaction, very very important reaction, ठीक है। यहाँ पर क्या ध्यान रखना है, फिनॉल की reaction क्लोरोफॉर्म के साथ तो सैलिसल्डिहाइड। तो ये दोनों रिएक्शंस आपने एक साथ ध्यान रखने हैं कि कॉल्ब्स के कार्बन डाइऑक्साइड सैलिसिलिक एसिड, इसमें क्लोरोफॉर्म के साथ सैलिसल्डिहाइड, ठीक है। इसमें जो सी ओ एच है यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन इसमें लग जाता है, और ये सी ओ ओ एच है सैलिसिलिक, यहाँ पर हमें एल्डिहाइडिक ग्रुप का अटैचमेंट देखने को मिलता है क्लोरोफॉर्म के साथ। अच्छा, यहाँ से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कई बार बनता है, एस्प्रिन। एक बार क्वेश्चन बोर्ड में ये भी आ रखा था, draw the structure of aspirin ना। तो एस्प्रिन अगर आप सैलिसिलिक एसिड के साथ, मैं रिएक्शंस आपको करके बता देता हूँ, अगर आप सैलिसिलिक एसिड के साथ, ठीक है, एसिटिक एनहाइड्राइड को अगर ले लें, C H three C double bond O, ठीक है ना, C double bond O C H three, तो बॉन्ड की क्लेवेज कुछ इस तरीके से होती है, और यहाँ से आपने एक एच इसके साथ निकाल देना है। तो हमारे को क्या देखने को मिलेगा इसमें से, देखो यहाँ पर तो हमारा जो ग्रुप जुड़ गया वो जुड़ गया C O C H three, जो कहाँ से आया, एसिटिक एनहाइड्राइड से, और ये तो एज इट इज था। तो बस आपने इस तरीके से याद रखना है, ये है आपका एस्प्रिन का फॉर्मूला। अगर मैं आईयूपीएसी नेम की बोलूँ तो टू एस एसिटॉक्सी और ये आ जाएगा बेंजोइक एसिड, ठीक है। ये एज ए एनाल्जेसिक, ये जो मेडिसिन दवाइयाँ होती हैं एस्प्रिन, उसके लिए इस्तेमाल होता है। तो एक बोर्ड में क्वेश्चन भी था जनरली कि व्हाट इज या draw the structure of aspirin, ठीक है। तो ये यहीं से है सैलिसिलिक एसिड का। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हम पे आता है विलियमसन सिंथेसिस। अच्छा, ये कहाँ देखने को मिलेगी आपको? ये मिलेगी आपको थर्ड सेक्शन, सेक्शन सी में जहाँ पर अल्कोहल फिनॉल के बाद आप ईथर में आओगे तो ईथर में प्रिपरेशन ऑफ ईथर की एक reaction आती है। ये दो प्रिपरेशन दे रखी है आपके पास, है ना, एक तो उसको हीट कर रखा है टेम्परेचर में, तो वहाँ पर क्या है उसमें आप अनसिमेट्रिकल नहीं ले सकते। अनसिमेट्रिकल मतलब आपको पहले वाले स्टेप से तो बराबर बराबर एल्केन ही दोनों तरफ देखने को मिलेंगे, अगर इसके इधर भी एक है तो इधर भी एक है, अगर इधर यहाँ पे दो कार्बन है ऑक्सी ग्रुप के तो यहाँ भी दो। जबकि विलियमसन सिंथेसिस के एडवांटेज क्या है, ये आपको सिमेट्रिकल और अनसिमेट्रिकल दोनों ही बढ़िया से देता है। तो हम इसमें करते क्या है, एल्काइल हैलाइड की reaction सोडियम एल्कोक्साइड के साथ, और कई बार पूछ रहा था कि किस रिएक्शंस को मैकेनिज्म को फॉलो करता है, तो एस एन टू भी लिख रखा है मैंने, थोड़ा ध्यान रखा, और हमें दे देता है ईथर। आर अगर सेम है या फिर अलग अलग है, ये डिपेंड करता है कि हमने कौन सा वाला एल्काइल हैलाइड या कौन सा वाला एल्कोक्साइड लिया। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखनी है, बहुत क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से। एल्काइल हैलाइड हमेशा ऑलवेज, मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, प्राइमरी होना चाहिए, क्योंकि इसकी अटैकिंग जो होती है वो प्राइमरी रहेगा तभी इसका निकलना आसान रहेगा और इसका पीछे से बैक अटैकिंग आसान है, जो कि दोनों एक ही स्टेप में, तो इसलिए मैंने इसको लिखा है कि एस एन टू, ठीक है। Substitution bimolecular substitution nucleophilic reaction, ये आपने haloalkane haloarene वाले में पढ़ लिया होगा, तो ध्यान रखना है। जबकि ये हमारा कुछ भी रह सकता है, कई क्वेश्चन यहाँ से ही बन जाते हैं कि which one reaction जल्दी हो जाएगा, कौन सा नहीं होगा, किसमें, प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी, तो हमने ध्यान देना ये प्राइमरी, ये चाहे कुछ भी हो हमारा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगला चैप्टर हमारे पास आएगा ऑर्गेनिक में थर्ड नंबर पे, aldehyde ketone and carboxylic acid, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले रिएक्शंस आपको देखने को मिलेगी ओजोनोलाइसिस। ये कहाँ पे देखने को मिलेगी, प्रिपरेशन ऑफ aldehyde के जहाँ पर ये है वहाँ। अच्छा, इसमें लिखा हुआ है क्लास इलेवन, तो ये वहीं कई रिएक्शन है, बहुत ईजी है, कई बार पूछ भी लिया जाता है जनरली। देखो इस्ट्रीफिकेशन जो हमने करा, इससे पहले भी दो चार रिएक्शंस है, जब वुड्स रिएक्शंस, ये भी ट्वेल्थ में भी है, लेकिन मेन इसका कॉन्सेप्ट जो क्लियर हुआ था वो इलेवंथ में ही था हम पे। तो ओजोनोलाइसिस के भी वही है, यहाँ हमने ये पहले भी पढ़ा हुआ सिंपल मैकेनिज्म के साथ, है ना। तो हम इसको एक बार देख लेते हैं, करते क्या है, इसमें हम एल्कीन लेते हैं, चाहे कैसा भी एल्कीन हो, जहाँ पर डबल बॉन्ड है आपकी ब्रेकिंग वहीं से होनी चाहिए। और एक को, ये ओ को तीन तरीके से बनाना सीख लो बस, ये रहा आपका ओ, ठीक है। जो डबल बॉन्ड के इधर वो इधर आ जाएगा, जो इधर वाला पोर्शन है यहाँ पे। अब जैसे भी आपने बनाना है, ये वाली ब्रेकिंग यहाँ से होगी, जैसे मैंने दिखा रखा है। एक aldehyde, यहाँ पर चाहे दोनों aldehyde बन जाए, है ना, चाहे दोनों कीटोन बन जाए या एक aldehyde एक कीटोन बन जाए, ये डिपेंड करता है कि हमें एल्कीन डबल बॉन्ड किस तरीके से दे रखा है। चाहे कहीं भी डबल बॉन्ड लगा रखा है, ब्रेकिंग के बाद हम, इसलिए मैंने यहाँ पे लिख रखा है स्लैश aldehyde और कीटोन, ठीक है। चलिए अगला आता है रोजनमुंड रिडक्शन। रिडक्शन में वही है सिंपल, इंपॉर्टेंट रिएक्शंस में भी कई बार हम इसका नेमिंग कई बार आ जाता है रोजनमुंड रिडक्शन, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है naming reaction.
यहाँ पर क्या करना है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, एक एच यहाँ लगा देना है और एक सी एल के साथ बाहर। तो ये प्रिपरेशन ऑफ aldehyde में आपको देखने को मिलेगा in presence of palladium B A S O four. Next हमारे पास आ यहाँ पे है स्टीफन reaction. यहाँ पर क्या है, एल्काइल या फिर दोनों ही हो सकते हैं, एरोमेटिक और एल्काइल। नाइट्राइल का जब रिडक्शन हो रहा है तब हमें क्या मिलेगा, aldehyde. तो ये भी कहाँ पर है आपके प्रिपरेशन ऑफ aldehyde में। तो ध्यान रखना स्टीफन रिडक्शन में हमने क्या लिया, स्टेनस क्लोराइड को एच सी एल के साथ, तब हमारा मिल गया S N C L four और टू एच। तो यही हाइड्रोजन यहाँ पे लगेगा और बीच का एक इंटरमीडिएट स्टेप इसे ना भी लिखो, डायरेक्टली आप हाइड्रोलाइज करके क्या बना सकते हैं हम, aldehyde. ठीक है, जितने नंबर आर सी यहाँ पर है उतने ही नंबर का aldehyde आपको यहाँ पे भी मिलेगा। ठीक है, अगली naming reactions जो मैंने 24 नंबर पे है ये है इटार्ड reactions जो NCERT में देखने को मिलेगी। ठीक है, तो अभी तक हम 23 कर चुके हैं, अभी ट्वेंटी फोर्थ reaction सारी इटार्ड reactions. यहाँ से कई बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। आप डायरेक्ट भी इसमें क्या कर सकते हैं, क्रोमिल क्लोराइड से बेंजल्डिहाइड बना सकते हैं। लेकिन ये बनाने का मेरा मतलब ये है, कई बार बोर्ड पूछ लेता है कि ब्राउन कलर का कॉम्प्लेक्स का जो बना है बीच में उसका क्या फॉर्मूला है, या what is brown colour compound form in between the reaction. तो इसीलिए ये रिएक्शंस को आप थोड़ा इस तरीके से भी याद रखना, नहीं तो आप जनरली लिख सकते हो C R O two C L two chromyl chloride और सीधा आप इसमें बेंजल्डिहाइड भी बना सकते हैं। ठीक है ना, ये ध्यान रखना करो, बीच का इंटरमीडिएट पूछे आपसे ब्राउन कॉम्प्लेक्स का बना रहा है, क्या उसका फॉर्मूला है, ब्राउन कलर का कॉम्प्लेक्स बना रहा है क्रोमिल क्लोराइड के साथ, तो इनिशियल क्या है ये पूछ सकता है, बाद में क्या बनेगा, इसलिए हमने इसे भी करा है। नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास गैटरमैन कोच रिएक्शंस। ये भी प्रिपरेशन ऑफ aldehyde में देखने को मिलेगा, जहाँ पर हम एरोमेटिक aldehyde बना रहे हैं। ठीक है, तो सिंपली बेंजीन के साथ कार्बन मोनोऑक्साइड और एसिड। अच्छा, ये लेने का मतलब क्या है, यहाँ पर फॉर्मिल क्लोराइड बना रहे हैं हम, एच सी डबल बॉन्ड या S C O C L, formyl formyl chloride. जैसे एसाइल वाला था ना, यहाँ पे आर लगा दे तो एसाइल हैलाइड, जहाँ पर फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन, तो फॉर्मिल क्लोराइड क्या बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल होता है, है ना, तो ये ब्रेक हो जाता है अपने आप ही सी और एस सी एल में। तो इसलिए हम क्या लेते हैं इसके साथ कार्बन मोनोऑक्साइड और एस सी एल, और इस बनाते क्या है हम इससे, बेंजल्डिहाइड। ठीक है, नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन। देखो एल्काइलेशन एसाइलेशन मैंने आपको पीछे भी करवाया था। एसाइलेशन में आपने आर एक्स ले लिया था, है ना, और एल्काइलेशन में, और एसाइलेशन में हम क्या ले लेंगे, एसाइल हैलाइड। होना वही है, एक एच बेंजीन का यहाँ बाहर आ जाएगा रिंग में से, इसमें भी एक एच यहाँ से बाहर आ जाएगा और ये वाली रिंग में अटैच हो जाएगी, ये वाली रिंग में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ नेमिंग इंपॉर्टेंट है, जैसे कि एसिटोफिनोन का कई बार पूछ लेता है, बेंजीन का अगर करेंगे एसिटोफिनोन। देखो यहाँ पे मैं ये भी बताना चाह रहा हूँ, जरूरी नहीं कि बेंजीन ही होनी चाहिए, अगर यहाँ पे कुछ लगा हुआ है तो कोई बात नहीं, आप एच यहाँ से निकाल दो। जैसे ही देखो ये फिनॉल में ऑलरेडी ओ एच लगा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम इसके रिएक्शंस कराएंगे तो हमने क्या मिल जाएगा, फिनाइल एसीटेट। ठीक है, इसी तरीके से अगर यहाँ पर बाय the way अगर क्लोरो लगा होता तो हम इसको क्लोरो को नहीं छेड़ते, दूसरी पोजीशन में उसको बना देते, वहाँ से एच सी एल निकाल देते। ध्यान आपने क्या रखना है कि रीजन क्या ले रखे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, ये naming reactions का पार्ट तो नहीं है, लेकिन ये बहुत बार पूछ रहे हैं, हंड्रेड परसेंट श्योर है। यहाँ से मैं आपको हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ कि अगर रिएक्शंस यहाँ से क्वेश्चन नहीं बना बोर्ड में तो हर बार यहाँ से एक अल्टरनेट ईयर पे बोर्ड में क्वेश्चन बनता ही रहता है। ये कहाँ देखने को मिलेगा टॉपिक आपको? ये मिलेगा आपको केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ aldehyde, ठीक है, जहाँ पर हम जनरली कार्बोनिल कंपाउंड का इसकी रिएक्शन हम अलग अलग के साथ करा के हमें कौन कौन सी हीट देखने को मिल रहे हैं। जैसे पहले एक यहाँ पर हाइड्रोजन साइनाइड के साथ साइनोहाइड्रिन, ये थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। साइनोहाइड्रिन के अगर आगे भी अगर आप देखेंगे तो प्रिपरेशन ऑफ अगर एसिड बनाना है, टू हाइड्रोक्सी एसिड के कन्वर्जन में आ रहा है, तो आपको ध्यान रखना है कि हाइड्रोजन साइनाइड का पहले हाइड्रोसाइन साइनोहाइड्रिन बना करके उसका हाइड्रोलाइसिस, ठीक है। तो ये मैंने आगे करके ये भी लिख रखा है, जनरली रिएक्शंस आपको NCERT में यहीं तक देखने को मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट जो है ये ये वाले को मैं बोल रहा था अमोनिया डेरिवेटिव में से, मीन्स ये एच टू एन, देखो अगर ये आपको जेड चेंज करना, अगर आप एच ही कर दिया तो, तो अमोनिया बन जाएगा। आप इस जेड को चेंज करते रहिए, NCERT में एक टेबल दे रखी है, आप जेड चेंज करते रहिए और अपने कंपाउंड बनाते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार क्वेश्चन घूम फिर के यहाँ से बनता ही बनता है। तो देखो कुछ इंपॉर्टेंट मैंने यहाँ नोट करे हुए हैं, सारे NCERT ले रखी है, तो आपने ध्यान रखना है कि अगर अमोनिया ही हो तो यहाँ पे इमीन बन जाएगा। देखो करना क्या है, आपको सिंपल एक लॉजिक लगाना है। देखो आपने कार्बोनिल कंपाउंड को जिस तरीके से बनाया और लिखने का तरीका ये एच टू पहले लिख दो एन और ये जेड आप जो भी चेंज करते रहो, और यहाँ पर से आप हर बार क्या निकालते रहो, एच टू बाहर निकालते रहो और डबल बॉन्ड के साथ एन और जो भी आपका जेड है उसके लगाते रहो। बस ध्यान ये रखना है कि पहले उसका नेम मान लिया जाए। अगर यहाँ देखो आप इस टेबल में देखो, अगर यहाँ पर हाइड्राजीन है N H two N H two, तो यहाँ पर एक एच टू तो बाहर निकल गया जैसे मैंने बताया, तो एन डबल बॉन्ड के साथ एच टू हाइड्रोजन। इधर अगर two four D N P है, ये वाला तो पूरा वही है ना, जेड चेंज हो रहा है, आप यहाँ से इसके साथ एच टू खींच लो जैसे मैंने दिखा भी रखा है, और उसको उसके साथ लगा दो। स्पेशली फॉर्मूला रट करके नहीं जाना जो कंपाउंड बन रहा है, ठीक है। आपने इसका हल्का मैकेनिज्म और उसको उसमें लगा करके, चाहे आप नेम ना भी लिखो, जनरली दो चार के हाइड्राजीन का हाइड्राजोन है ना, two four D N P कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है। और ये हाइड्रोक्सिलामाइन से ऑक्साइम ये पूछ लेते हैं कई बार। सेमी कार्बाजाइड आजकल बहुत पूछा जा रहा है, ठीक है। तो सेमी कार्बाजाइड का फॉर्मूला भी सिंपल ही है। अब इसके बाद आपने निकालना क्या है, इसमें से एच टू बाहर निकल जाएगा। ये वाला एच के साथ जो पीछे जैसे लिखने का तरीका मैंने बताया, और ये जेड जो भी चेंज हो रहा है, आप यहाँ से एच टू निकाल लो, अपना बनाते रहो, ठीक है। तो ये भी कई बार पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। अगला आपको देखने को मिलेगा क्लेमेंसन रिडक्शन, ठीक है, ये आपको मिलेगा केमिकल प्रॉपर्टी में कि अगर aldehyde और कीटोन जिसमें कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है उसका अगर हम जिंक एमलगम और कंसनट्रेटेड एच सी एल, ये है क्लेमेंसन reaction के साथ अगर कराते हैं तो हमें क्या मिलेगा, हाइड्रोकार्बन। तो कहीं भी अगर alcohol से एल्केन बनाने के लिए कभी पूछ ले तो हम हमेशा ध्यान रखें क्लेमेंसन रिडक्शन वहाँ पे हेल्प करेगा, क्योंकि ये हमें देता है हाइड्रोकार्बन। एक और reaction वॉल्फ किश्नर, इसमें पहले हम हाइड्राजीन के साथ करा करके हाइड्राजोन बन जाता है, फिर हम इसे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और इथाइलिन ग्लाइकोल के साथ लेते हैं तो हमें क्या मिलता है, हाइड्रोकार्बन। ये दो रिएक्शंस हैं जो हाइड्रोकार्बन, मतलब मैं यहाँ पे कहूँ एल्केन, अगर जनरली हम पे मैकेनिज्म कन्वर्जन में एल्केन के बारे में पूछा है तो aldehyde और एल्केन का कहीं पे कन्वर्जन आए तो दो रिएक्शंस का ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक reaction आ रही है हमारे पास हेल वोल्हार्ड जेलेंस्की रिएक्शंस। इसमें क्या है, ये थर्ड सेक्शन में मिलेगा aldehyde कीटोन के बाद जो थर्ड है कार्बोक्सिलिक एसिड, वहाँ पर ये एक naming reactions आ रही है जो कि देखने को मिलेगी आपको chemical property of carboxylic acid में। तो ये बहुत ज़्यादा पूछ लिया जाता है कई बार। इसमें हमने करना क्या होता है, जो अल्फा हाइड्रोजन मतलब इससे लगा हुआ जो पहला कार्बन होगा इसमें जितने हाइड्रोजन है वो एक एक करके एक्स से रिमूव होते रहते हैं, तो हमें मिलता क्या है, अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक एसिड। ये है हमारी H V Z reaction. X हमारे पे कौन कौन सा रहेगा, क्लोरो या ब्रोमो। ये reaction फिर आगे भी कर सकते हैं, आपको जितना यील्ड चाहिए। एक और बार इसी को दोबारा रिपीट कर दो तो ये वाला एच हट जाएगा, फिर इसकी जगह एक्स लग जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आ रही है हमारे पास एल्डोल कंडेंसेशन, जिसे हम कई बार इंपॉर्टेंट रिएक्शंस की कैटेगरी में भी रखते हैं। तीन में से भी आप मान के चलो कि एक reaction आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है, एल्डोल, क्रॉस एल्डोल और कैनिजारो। और बहुत आसान है, इसका छोटा सा मैकेनिज्म आपने याद रखना है, ठीक है। इसका पूरा मैकेनिज्म नहीं, छोटा सा। जैसे देखो मैंने यहाँ पर दिखा भी रखा है कि किस तरीके से आपने aldehyde, चाहे कोई सा भी aldehyde लिखा हो, कोई सा भी कीटोन लिखा हो, ठीक है, आपने दिखाना बस इस तरीके से कि इसका कार्बोनिल वाला जो ग्रुप है उसको ऊपर छोड़ दो और इसका अल्फा जो भी निकले aldehyde का, तो उसकी reaction इस तरीके से हम यहाँ पे दिखा देंगे। बस ध्यान क्या रखना है कि एल्डोल कंडेंसेशन में at least one alpha hydrogen होना ही होना चाहिए, ठीक है, दोनों में ये तभी काम करेगा। अच्छा, अल्फा हाइड्रोजन मैंने बता रखा है आपको, कार्बोनिल ग्रुप के जो अगल बगल कोई सा भी कार्बन पे प्रेजेंट हाइड्रोजन जो हो उसको तो कार्बन अल्फा हो गया, उस पर लगे हुए हाइड्रोजन को अल्फा हाइड्रोजन। तो देता कौन है, कई बार एमसीक्यूज में पूछ लेता है कि कौन सा नहीं देगा, तो आप ढूंढ लेना, जिस पे अल्फा हाइड्रोजन नहीं होगा तो एल्डोल कंडेंसेशन नहीं देगा। इसकी रिएक्शंस में ये जो हम बनाते हैं एल्डोल क्यों बोला है, देखो इसमें एक alcohol लगता है और एक aldehyde ग्रुप भी लगता है, तो aldehyde और alcohol जैसे मैं यहाँ पे दिखा भी रहा हूँ, इसलिए इसका नाम पड़ जाता है एल्डोल। तो ये कोई इतना तो हमें पता ही होगा। जनरली हमें कंपाउंड बन गया और इसके बाद हमने क्या करना है, कई बार ये भी आगे भी बना देता है कि पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन में बड़े प्यार से इन्हें डाल देता है और बच्चे कंफ्यूज जाते हैं कि पता नहीं क्या है, क्योंकि बहुत आसान आ जाता है कि कंपाउंड ए को डाइल्यूट एन के साथ लिया, कंपाउंड बी बना, है ना, कंपाउंड बी को हीट करा तो ये एल्कीन के साथ aldehyde बना, तो समझ जाना जहाँ पर वो एल्कीन बना रहा है इसका मतलब हीट कर दिया aldehyde को, है ना, और ये हाइड्रोक्सी और aldehyde जो है जुड़ा, ये एल्डोल कंडेंसेशन कहा जाएगा। तो एक बार ढंग से क्वेश्चन पढ़ना आराम से मिल जाएगा, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि naming reaction से ही क्वेश्चन बने। अब CBSE धीरे धीरे क्वेश्चंस या कन्वर्जन में naming reactions को डाल देता है और बच्चे कहते हैं सर naming reaction से तो क्वेश्चन ही नहीं बने, जबकि अगर आप देखो तो कन्वर्जन सारे अगर पूरे इन्हीं के आजू बाजू में घूमते रहेंगे, ठीक है। आगे कीटोल का भी यही है, दोनों में अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, तो अल्फा हाइड्रोजन यहाँ पे लग जाएगा। इस तरीके से हमारा कंपाउंड बन गया फोर हाइड्रोक्सी। अभी कीटोल है, कीटोन के साथ वो एल्डोल था, एल्डोल के साथ इसमें कीटोन किस नाम के पड़ा, ये कीटोन है और एल डी alcohol है तो कीटोल। इसके हीट करेंगे तो सेम वही जो ये वाला है, यहाँ से एच ये इधर से निकल जाएगा अकॉर्डिंग टू सेटजेफ रूल, इसके बगल वाले से, ना कि इधर से, है ना। आगे करते हैं क्रॉस एल्डोल। क्रॉस एल्डोल की दो कंडीशंस मैंने यहाँ पे लिख रखी हैं, पूरा एल्डोल की तरह है, बस इसमें यह है कि दो अलग अलग aldehyde या दो अलग अलग कीटोन ले सकते हैं। वहाँ पर क्या था, सेल्फ कंडेंसेशन, मैं बोलना भूल गया वहाँ पे सेल्फ कंडेंसेशन, यहाँ पर क्या है डिफरेंट aldehyde और कीटोन, ठीक है। अब दोनों में चाहे अल्फा हो तो भी चलेगा, या दोनों में से एक में तो एक में अल्फा हाइड्रोजन होना ही होना चाहिए। ऐसा मतलब जिसमें दोनों नहीं है तो वो तो काम ही नहीं करेगा, किसमें, क्रॉस एल्डोल रिएक्ट कंडेंसेशन। अब यहाँ पर मैंने दोनों वाले नहीं कराया क्योंकि उसमें मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट मिल जाता है। पहले एक जैसे मान लीजिए ए और बी है तो पहले वाला मिलेगा, इसका अल्फा इसमें लगा होगा, एक प्रोडक्ट यहाँ मिलेगा, एक में इसका अल्फा इसमें लगा होगा, दो प्रो दो हो गए, एक इन दोनों का सेल्फ हो गया होगा और एक इन दोनों का सेल्फ, तो यहाँ पर हमें चार प्रोडक्ट देखने को मिलते हैं जो, ठीक है। कई बार अगर आ गए तो आप आराम से बना भी सकते हैं। तो क्रॉस एल्डोल वहाँ पर अच्छा काम करता है जहाँ पर मैं कुछ ऐसा कंपाउंड लूँ जिसमें एक में अल्फा हाइड्रोजन हो और एक में ना हो, तब मुझे एक वैल्यूएबल प्रोडक्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। एक ही प्रोडक्ट मिलेगा, ऐसे नहीं कि मिक्सचर मिल गया मेरा किसी काम का ही नहीं, क्या निकालता हूँ उसमें से। जैसे मैंने यहाँ दिखा रखा फॉर्मेल्डिहाइड ले लिया, उसमें कोई अल्फा हाइड्रोजन तो है नहीं, दूसरे में एसिटल्डिहाइड ले लिया तो उसका उसमें लग गया, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर क्रॉस एल्डोल reaction ध्यान रखनी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है हम पे कैनिजारो reaction. कैनिजारो रिएक्शंस क्या है, जैसे अभी हमने एल्डोल क्रॉस एल्डोल उसी का पार्ट है, बस ध्यान क्या रखना है, यहाँ पर सेल्फ कंडेंसेशन किसका है, जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, ठीक है, no alpha hydrogen, do not have alpha hydrogen. जैसे कि अब ज़्यादा भी नहीं है कि सर कितने, मेनली दो तीन फॉर्मल्डिहाइड और बेंजल्डिहाइड के इर्द गिर्द ही घूमेंगे क्वेश्चन। एमसीक्यूज के लिए भी तैयार रहना, कौन सा एल्डोल कंडेंसेशन नहीं देगा, कौन सा कैनिजारो देगा, तो बस ध्यान देना कि अल्फा हाइड्रोजन जिसमें है वो कौन देते हैं, क्रॉस और एल्डोल, है ना, और जिसमें नहीं है वो कौन देता है, कैनिजारो। तो सिंपली वही है। इसमें हम क्या करते हैं, एक का ऑक्सीडेशन हो जाता है, जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो बनाता है हमारा एसिड, तो एसिड किसका, सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट का, और जिसका रिडक्शन होता है वो बनाता है हमारा अल्कोहल। तो दोनों कई जगह आपको टू भी, जैसे मान लीजिए दूसरा वाला दे रहा हूँ मैं बेंजल्डिहाइड का, तो एक तो बना देगा बेंजाइल अल्कोहल, क्या करके, अपने आप को रिड्यूस करके, और एक बना देगा ऑक्सीडाइज करके एसिड की तरफ, मतलब कि सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट ऑफ बेंजल्डिहाइड या बेंजोइक एसिड, तो सोडियम बेंजोइट या फिर पोटेशियम बेंजोइट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक छोटी सी रिएक्शंस और डीकार्बोक्सिलेशन, इसे भी हम कर लेते हैं। डीकार्बोक्सिलेशन में क्या देखने को मिलेगा आपको, एक कार्बन कम, मतलब डीकार्बोक्सिलेशन सी ओ टू का रिमूव, ये वाला जो सी ओ टू देख रहे हो ना आप, ये निकल जाता है यहाँ से, और यहाँ मिलता है हमें एक हाइड्रोकार्बन या एल्केन देखने को। तो सोडा लाइम के साथ इसको हीट करेंगे, sodium salt of carboxylic acid, तो हमें मिलेगा हाइड्रोकार्बन, और साथ में जो बाई प्रोडक्ट मिलेगा सोडियम कार्बोनेट का। देखो रिमूवल ऑफ सी ओ टू बोल रहा हूँ, फिर ये निकल रहा है। जनरली ये बनता है किल्न में, किल्न मतलब इसे आप भट्टी बोल सकते हैं। अब अगर इसमें सी ओ टू गैस बनेगी तो इसके ब्लास्ट होने का खतरा भी बना रहता है। तो हम क्या करते हैं, इसको कुछ ऐसे के साथ रिएक्शंस कराएँ कि हमारी कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर भी ना बढ़े, ना वो पॉल्यूशन बनाए, और हमें प्रोडक्ट भी मिल जाए जो मार्केट में हम जिसको और अच्छे से इस्तेमाल भी कर सके, एक के साथ दूसरा फ्री मान लो। तो इसीलिए हम इसको क्या करते हैं, सोडा लाइम के साथ करते हैं थ्री रेशो वन, ठीक है। तो सोडा लाइम मतलब कास्टिक सोडा और क्विक लाइम के साथ करा, तो जो सी ओ टू अभी बाहर निकल रहा था वो कार्ब सोडियम कार्बोनेट की फॉर्म में मिलेगा। अब आप इसे टेन एच टू ओ डाल के पता ही होगा क्या बना सकते हैं, वॉशिंग सोडा, ठीक है। तो जनरली हमें इतना डिटेल नहीं जाना, सिंपली आपको डीकार्बोक्सिलेशन याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन रही है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ एक ही वीडियो में पूरी नेमिंग ख़त्म कर दूँ, जिससे कि अगली वीडियो हम किसी दूसरे टॉपिक पे बनाए ना। पहले मैं इसे दो पार्ट्स में तोड़ रहा था, लेकिन कर लेते हैं। लास्ट ऑर्गेनिक का चैप्टर आता है आपका एमाइन। एमाइन में जो सबसे पहली नेमिंग रिएक्शंस आपको देखने को मिलेगी वो मिलेगी अमोनोलाइसिस। जैसे नेम से ही लग रहा है अमोनोलाइसिस मतलब एडिशन ऑफ अमोनिया। तो जनरली अगर हम अमोनिया को अगर एक्सेस, क्योंकि देखो ये अगर एक्सेस में ये ना हो ये वाला हो तो ये आगे इस तरीके से बढ़ती चली जाती है, यहाँ पर फिर ये आगे बढ़ जाएगा, प्राइमरी के बाद सेकेंडरी, टर्सरी। तो मैंने पहले लिख दिया कि अगर ये एक्सेस में रहेगा, कंडीशन पूछ लेता है कि अगर मुझे प्राइमरी बनाना है तो कौन सी कंडीशन, तो आप बोल देना कि अमोनिया एक्सेस में रखेंगे तो हमारे अधिकतर चांसेस पॉसिबिलिटी रहेगी कि हमें प्राइमरी एमीन मिले, है ना। बाकी में हमें क्या आगे बढ़ता चले जाता है अपने आप ही ऑटोमेटिकली, फिर एक और अल्काइल हैलाइड रिएक्ट करता है, एक एच फिर हटता है, इस तरीके से दो, फिर एन एच जब तक एच है तब तक उसमें से हाइड्रोजन हट करके एल्काइल ग्रुप लगता रहता है। आगे नेक्स्ट आता है हम पे बच्चों बहुत important H B D R reactions, ठीक है, H B D R Hofmann bromamide degradation. इसमें ध्यान क्या रखना है, आप देखो इसमें एमाइड लेते हैं और एक सी ओ ग्रुप आपको यहाँ मिसिंग मिलेगा, मतलब एक कार्बन कम का एमाइन अगर आपने बनाना हो तो पहले उसका एमाइड बना दो, उसके बाद उसका हॉफमैन ब्रोमामाइड डिग्रेडेशन करो। कन्वर्जन में बहुत बार है तो डायरेक्टली नेम से भी आ जाता है। तो लेते क्या हॉफमैन ब्रोमामाइड, नाम से लग रहा है ब्रोमाइड, ब्रोमीन और सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसका पोटेशियम हाइड्रोक्साइड भी ले सकते हो। तो हमें क्या मिलेगा, एक सी ओ हट गया, एक आर के साथ सीधा N H two primary amine, ठीक है, और साथ में N A two C O three, N A B R S two. तो ये है आपकी Hofmann bromamide degradation reaction. Gabriel phthalimide, ये भी naming reactions का पार्ट है। तो जनरली थैलीमाइड से आगे बढ़ रही है रिएक्शंस, लेकिन कई बार हमें पता होना चाहिए कि हमने किस तरीके से बनाया। तो मैंने यहाँ पे पूरा लिख रखा है कि थैलिक एसिड का अमोनिया के साथ करा करके आपको क्या मिल जाएगा, जनरली एमाइड, है ना, और इसके साथ एमाइड को फिर आप स्ट्रॉन्ग हीट करोगे तो एन एच थ्री निकल करके थैलीमाइड, एमाइड और इमाइड, हाँ थैली इमाइड्स, अगर मैं इसको बोलूँ तो थैली इमाइड। इसकी reaction पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ एक पोटेशियम ग्रुप यहाँ लग गया। उसके बाद आपको जो, जो भी एमाइन बनाना है वो डिपेंड करता है इस एल्काइल ग्रुप पर, जरा ध्यान देना है इस चीज़ को, है आप कौन सा एल्काइल ग्रुप बना रहे हो वो डिपेंड करता है कि एल्काइल हैलाइड कौन सा ले रहे हो, ठीक है। तो जो एल्काइल हैलाइड आपका यहाँ रहेगा वही आपका एमाइन बनेगा। दूसरा, ये सिर्फ प्राइमरी एमाइन के लिए ही इस्तेमाल होगा, यहाँ से आप एरोमेटिक या सेकेंडरी टर्सरी नहीं बना सकते। आपको आर जो चेंज करना है वही हम चेंज यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगली reaction आ रही है हमारे पास जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कार्बिलामाइन रिएक्शंस। ये मैं आपको, अ, कहाँ देखने को मिलेगा, जहाँ पर हम ये टेस्ट ये पता लगाते हैं। वैसे तो केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ एमाइन में है ये, और ये हमें देखने को मिलेगी कि अगर हमें कहीं पे प्राइमरी सेकेंडरी एमाइन दे दिया कि how can you distinguish, या, अ, write down the test to distinguish between primary and secondary amine aromatic, तो ध्यान देना है ये वाली रिएक्शंस में हम क्या करते हैं, क्लोरोफॉर्म के साथ पोटेशियम हाइड्रोक्साइड अल्कोहलिक लेकर के हीट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, आइसोसाइनाइड, ठीक है। इसलिए इसका क्या नाम है, एल्काइल कार्बाइलामाइन भी बोलते हैं, इसलिए इसका नाम है कार्बाइलामाइन रिएक्शंस। तो रिएक्शंस ध्यान रखेंगे, प्राइम, अ, एमाइन के साथ सिर्फ प्राइमरी या फिर एरोमेटिक हो सकता है, सेकेंडरी वगैरह कोई नहीं देता। क्लोरोफॉर्म के ओ एच के साथ आइसोसाइनाइड हमें मिलेगा, ठीक है। कपलिंग रिएक्शंस, ये लास्ट रिएक्शन है हमारे पास नेमिंग में, ठीक है, कपलिंग रिएक्शंस में क्या है, डायोजोनियम सॉल्ट बनाना है पहले हमने। ये डायोजोनियम सॉल्ट के टॉपिक में मिलेगा, दो पार्ट में बटा हुआ ना, एमाइन, अब ये पार्ट है इसका डायोजोनियम सॉल्ट। तो डायोजोनियम सॉल्ट को अगर आप कोई भी फिनॉल या एनिलीन के साथ लेते हो, जो इसका यहाँ पर जो एच है वो इस सी एल के साथ निकाल के आप इसका ज्वाइंट कंपाउंड बना देंगे, जिसे हम कहते हैं एजो कंपाउंड। तो कपलिंग रिएक्शंस में होता क्या है, diazonium salt, phenol, azo compound, ठीक है। तो ये हमारी टोटल रिएक्शंस हो गई जितने भी अभी हमने यहाँ पर करी है। इन सब की मैकेनिज्म भी है, आप जनरली इन रिएक्शंस को, अ, याद करके जाना। कई बार अगर डायरेक्ट नहीं पूछेंगे तो कन्वर्जन में आ जाते हैं, ठीक है। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, जिससे मैं अगला टॉपिक, अगला लेक्चर भी लेकर के आऊँगा। जो लेक्चर मेरा रहेगा केमिकल टेस्ट, जितने भी हमारे ऑर्गेनिक के हैं इस सेशन में 2022-23 में सारे टेस्ट एक वीडियो बना करके दे दूंगा। All the best for your exam जो हमारा 28 फेब को है। गुड लक बच्चों।